प्रेंट्स भारत में प्रोसेज फूड इंडिस्ट्री को आज सन्राइज सेक्टर के रुपे देखा जा रहा है पहले वर्ल्ड फूड इंडिया के आयोजन से जो परिणाम प्राप्त हुई है वो भी इसका एक बहुत बड़ा उदहारण है पिछले नव वर्सों में इस सेक्टर में पचास हजार करोड का एफडियाई आया है यह भारत सरकार की प्रो इंडिस्ट्री और प्रो फार्मर्स पॉलिसिस का परिणाम है हमने फूर्ड प्रेसिसिंग सेक्टर के लिए पियल आई की स्कीम प्रारंब की है इसके तहट इंडिस्ट्री और नए प्लेयर्स को विशेज सहयोग मिल रहा है आज भारत में एगरी इंफ्राफ़न के तहट पोस्ट हार्वेस्ट इंफ्रासक्चर के लिए भी हजारों प्रोजेक्स पर काम हो रहा है इसमें भी पच्चांस हजार करोड रुपे से ज़्यादा का इंवेस्ट्मेंट हुआ है फिश्टरीज और एनिमल हस्बंडरी में भी प्रोसेसिंग इंफ्रासक्चर पर हजारों करोड रुपे के इंवेस्ट्मेंट को बढ़ावा दिया जा रहा है साथियों आज भारत में यह जो इन्वेस्टर फ्रेंडली पालिसीज बनी है वो फूर्ड सेक्टर को एक नई उंचाई पर ले जा रही है पिछले नव वर्षों में हमारे क्रशी निर्यात में प्रोसेश फूर का हिस्सा तेरा से बढ़कर 23 परसेंट हो गया है थर्टिन टू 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 पिंटी थ्री नव सालों में प्रोसेश फूर के एक्सपोर्ट में करीब करीब हंडेड फिप्टी परसेंट की वृद्धी हुई है आज हम पच्चास हजार मिलियन डॉलर से जामदा का एग्रो एक्सपोर्ट करके ग्लोबली सांतवे नंबर पर आगए है फूर प्रोसेशिंग इंडिस्टी से जुड़ा ऐसा कोई खेत्र नहीं है जिसमें भारत ने अप्रत्यासित वृद्धी न दर्जिकी हूँ इफूट सेक्टर से जुड़ी हर कंपनी के लिए हर स्टार्ट अप के लिए एक गोल्डन आपर्चुनिटी है फ्रेंड्स ये ग्रोथ अपने आप में स्पीडी और रेपीड जरूर लग रही है इसके पीछे हमारी कंसिस्टन्ट और डेडिकेटेड मेहनत भी रही है हमारी सरकार के दोरान ही भारत ने पहली बार एगरी एक्सपोर्ट पॉलिसी बनाई हमने नेशन वाइड लोजिस्टी और इंफ्रा स्थेक्टर का नेट्वर्क खड़ा किया आज भारत में सो से ज़्यादा डिस्टिक और डिस्टिक लिवल पर डिस्टिक एक्सपोर्ट हब्स तयार हुए है जो सीधे डिस्टिक सीधा ग्लोबल मार्केट से जूड रहे हैं पहले देश में दो बेगा फुड़ पार्क होते थे आज ये संख्या बिस से भी ज़्यादा हो गई है पहले हमारी प्रोसेसिंग केपिसिटी बारा लाख मेट्रिक टन थी अब ये दो सो लाख मेट्रिक टन से भी ज़्यादा है यानि नव वर्षों में पंद्रा गुना से ज़्यादा की वृद्धी ऐसे कई प्रोडुक्स हैं जो पहली बार विदेशी बाजारों में जा रहे हैं जैसे हिमाचल प्रदेश का ब्लेक गार्लिक कच का ड्रेगन फूट या कमलम मद्ध प्रदेश का सोया मिल्क पाउडर लग्दा का कार्टीचु एपल पंजाब का केवेंडिस बनाना जम्मू का गुच्ची मश्रूम कानाटका का रवहनी ऐसे कितने ही प्रोडुक्स हैं जो कई देशों में पहली पसंद बन गए हैं बहुत पसंद किये जा रहे हैं यानि आपके लिए पुरी दिनिया में एक बहुत बड़ा बाजार बन रहा है